जय मरी माता आप सभी को। स्पिरिचुअल ध्यान चैनल में आप सबका फिर एक बार स्वागत है। आशा करता हूँ माता मरी कृपा आप सब पर बनी रहे। सबसे पहले तो आपको नवरात्रि के पंचम दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। आशा करता हूँ माता भगवती आपके ऊपर कृपा बनाए रखे। आज मैं आपके लिए नवमी के लिए कुछ उपाय लेकर आया हूँ, जो सर्वबाधा नाशक उपाय हैं, ठीक। उसके पहले आपको ये बता दूँ, एक छोटा सा क्यू एन ए था कि स्कंदन माता की कथा तो बड़े संक्षेप में बताना चाहूँगा। स्कंद का कार्तिकों को बोला जाता है और कार्तिकों को जब माँ गौरी ने गोदी लिया तब वो स्कंद माता के रूप में आई और उसके लिए जब लड़ाई हुई थी उसकी मैं कथा बताऊंगा कि कैसे लड़ाई हुई थी और किन किन से उसने अपने बच्चे के पीछे द्वेष पाला सबसे, इस कारण से स्कंद माता बोला जाता है। दूसरी चीज़ ये कि लोगों ने पूछा था कि आप कैसे उपवास रखते हैं, तो तो मैं लोगों को बताना चाहूँगा, पाँचवा दिन है, ना कुछ खाया है ना कुछ पिया है। शराब से उपवास टूटता है, वो भी रात में माता को जो भोग लगता है नवमी के दिन, आठ के आठ और नौ दिन बिना खाना पानी के रहता हूँ मैं, इसलिए। और आज से दूध पिलाना चालू हुआ, वो भी गाय को। तो अब आते हैं कि अपन उपाय के बारे में, इसलिए आपको हो सकता है कि आवाज़ में थोड़ा डिफरेंस समझ में आ रहा हो। पहला उपाय नवमी के दिन जो आपको करना है, विवाह में बाधा अगर आ रही है आपको तो छत्तीस लौंग और सात कपूर के टुकड़े लें, इसमें हल्दी और चावल मिलाकर माँ दुर्गा को ग्यारह आहुति दे दें, ठीक। तो आपके विवाह में जो रुकावट है वो हटेगी, ठीक। और अब आपको विवाह का तो पता चल गया, अब दूसरे प्रयोग पर आते हैं। अगर आपको संतान नहीं हो रही तो अनार के दाने ले लें, अनार के दाने सत्ताईस लें, उसके बाद दो लौंग लें फूल वाली जोड़ा और तीन कपूर लें और माता दुर्गा को ग्यारह आहुति दें। नवमी के दिन संतान सुख प्राप्त होगा आपको और लक्ष्मी आपके घर आएगी, ठीक। तीसरा, अगर कारोबार ठीक नहीं चल रहा तो उसमें क्या करें, अमलताश के फूल तीन, लौंग जोड़ा से दो, इसको मिला लें और थोड़ा सा घी ले लें। अगर जैसे अमलताश नहीं है तो पीला कनेर मिला लें और फिर से ग्यारह आहुति दुर्गा माता को दे दें, बहुत अच्छे से बिजनेस चलेगा। आखिर उपाय ये है आपका कि अगर जैसे कहीं यात्रा पे कठिनाई होती है या कोई बिजनेस डील आपकी नहीं बन रही है या कुछ भी आप काम करना चाह रहे हैं तो वो नहीं बन रहा है, तो आप क्या करें, सिंपल तरीका है इसमें कि मूली के जो टुकड़े होते हैं हवन सामग्री में, वो मूली के जो टुकड़े होते हैं हवन सामग्री में अच्छी तरीके से मिलाकर फिर उसको माता दुर्गा के नाम से आहुति दें। उसके बाद अब आपके घर पे अगर आपको ये लगता है नेगेटिव एनर्जी है, नेगेटिव ऊर्जा है, कितनी भी कोई भी बड़ी बाधा है या परेशानी आ रही है, तो नवमी के दिन आप क्या करें, घी और कंडे लें और अपने कुल देवी कुल देवता के नाम से ग्यारह ग्यारह आहुति उसको दें घी की, ठीक, अनाम अनामिका उंगली से। उसके बाद क्या करें, अगर आपको ये लगता है कि आपके ऊपर रोग बहुत हैं, बहुत ज़्यादा रोग हैं, तो नवमी में क्या करें, हवन सामग्री लें, उसमें उड़द मिला लें, पीली सरसों मिला लें और ग्यारह आहुति कंडे के ऊपर डाल दें। किसके नाम से? बाबा भैरव के नाम से। अगर आप लोग ये सोच रहे हैं कि नवरात्र में मैंने बाबा भैरव का क्यों बोला, माँ बेटे के बिना नहीं चलती, बेटा माँ के बिना नहीं चलता। गणेश भी भैरव है क्योंकि वो अपनी माँ की रक्षा के लिए अपने पिता से लड़ गए, है ना, इसलिए तो ये सारी चीज़ें हैं। आप इस उपाय को करें, आपको उस नवरात्रि में ज़रूर कुछ ना कुछ अच्छा मिलेगा। भगवती माता मरी आप सब पर कृपा बनाए रखे। और एक चीज़ और, आप लोग सब इनवाइटेड हैं, जितने भी लोग जबलपुर के पास से हैं, ना रामनवमी तारीख दस के दिन जवारे उठने हैं, उस दिन आप सब पधारे मुरवारी में, आपके लिए भंडारा है, रुकने ठहरने की व्यवस्था सब मेरी तरफ से। कृपया कर सहयोग राशि ज़रूर दें, भले एक रुपये आप दें, क्योंकि मंदिर बनाना बहुत ज़रूरी है मेरे लिए, इसलिए। और आप सबके लिए भी मैं चाहता हूँ और सोचता हूँ, विचार रखता हूँ कि हो सकता है आपके लिए भी उतना ज़रूरी होगा जितना मेरे लिए है। आशा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई हो। जय माँ मरी।